Hello friends, welcome to your own channel Dailystock. तो दोस्तों इस वीडियो के अंदर हम वरेनियम क्लाउड के डिटेल्ड एनालिसिस के बारे में हम यहाँ पे बात करेंगे और जानेंगे कि आपको वरेनियम क्लाउड के अंदर इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं। चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए सबसे पहले हम ये जानेंगे कि ये कंपनी क्या काम करती है। तो देखिए जो कंपनी है 2017 के एंड में ये कंपनी स्टार्ट हुई है, यानी कि ऑलमोस्ट अगर आप देखोगे 4 से 5 साल ये कंपनी को स्टार्ट हुए हुए हैं। तो देखिए जो कंपनी है मेनली अगर आप देखोगे जो डिजिटल ऑडियो वीडियो और जो फाइनेंशियल ब्लॉकचेन से रिलेटेड जो भी सर्विसेज होती है वो ये कंपनी प्रोवाइड करवाने का काम करती है। तो देखिए इनका एक एडमिशन करके ये कंपनी का एक प्लेटफॉर्म हमें नजर आता है, तो वहाँ पे जो भी टीचर्स वगैरह होते हैं वो वहाँ के पढ़ा सकते हैं और जो बच्चे वगैरह होते हैं अगर उन्हें कोई कोर्स वगैरह अवेल करना होता है तो वो इनके इस प्लेटफॉर्म पे जाके अवेल कर सकते हैं। उसके अलावा अगर हम देखेंगे जो आजकल जो डिजिटल पेमेंट वाले सॉल्यूशंस होते हैं वो भी ये कंपनी प्रोवाइड करवाने का काम करती है। तो एक तरीके से देखा जाए तो हमें यहाँ पे ये डिजिटल डिजिटल कंपनी नजर आती है, एक न्यू एज कंपनी भी हम यहाँ पे इस कंपनी को कह सकते हैं। लेकिन देखिए अभी 4 से 5 साल ये कंपनी को स्टार्ट हुए हुए हैं और अभी अगर आप देखोगे अभी रिसेंटली अगर आप देखोगे हार्डली 2 या 3 महीने पहले ये कंपनी हमें लिस्ट होती हुई नजर आई थी और उसके बाद में अगर आप देखोगे ऑलमोस्ट 10 गुना यहाँ पे कंपनी का स्टॉक हमें होता हुआ नजर आया है। अगर हम यहाँ पे कंपनी के कुछ डेटा पॉइंट्स की अगर हम बात करेंगे तो देखिए लगभग 1450 करोड़ के लगभग का मार्केट कैप हमें यहाँ पे कंपनी का नजर आता है और हार्डली 120 करोड़ के मार्केट कैप पे ये कंपनी हमें लिस्ट होती हुई नजर आई थी। तो वहां से अगर आप देखोगे ऑलमोस्ट 10-12 गुना यहाँ पे ये कंपनी का स्टॉक ऑलरेडी बढ़ चुका है। अगर हम पी रेशियो की अगर हम बात करेंगे तो 173 का पी रेशियो हमें यहाँ पे नजर आता है। लेकिन देखिए जो पिछले 6 महीने के जो कंपनी ने नंबर्स रिपोर्ट किए थे तो इसके हिसाब से यहाँ पे जो कंपनी के पी रेशियो की अगर हम बात करेंगे तो वो अराउंड 30 का पी रेशियो हमें यहाँ पे कंपनी का नजर आता है। यहाँ पर अगर हम आरओसी आरओई की अगर हम बात करेंगे तो अभी ये नंबर काफी ज्यादा है, लेकिन धीरे धीरे अभी यहाँ पे कंपनी ने नई इक्विटी रेज करी है। आईपीओ के थ्रू अगर आप देखोगे अराउंड 35 करोड़ का फंड उन्होंने रेज किया है, यहाँ पे उनका इक्विटी यहाँ पे बढ़ा है और टोटल कैपिटल भी उनकी बढ़ी है। तो उसके बाद में ये आरओई आरओसी का नंबर हमें यहाँ पे कम होता हुआ नजर आएगा। और देखिए ये एक डिजिटल कंपनी है तो यहाँ पे ज्यादा कैपिटल इंटेंसिव इंडस्ट्री नहीं है, तो यहाँ पे मेरे ख्याल से बुक वैल्यू को देखना यहाँ पे मेरे ख्याल से गलत रहेगा। तो देखिए भले इंडस्ट्री का पी यहाँ पे अराउंड 31 का है और यहाँ पे आपको ये 173 का दिख रहा है, लेकिन मैं आपको आने वाले टाइम पे ये रीजन दिखाऊंगा कि एक्चुअली में जो पी रेशियो का नंबर है वो यहाँ पे अराउंड 30 के लगभग ही हमें यहाँ पे नजर आता है। अब देखिए यहाँ पे अगर हम 3 साल की अगर हम कंपनी के फाइनेंशियल ट्रेंड की अगर हम बात करेंगे तो देखिए यहाँ पे कंपनी लॉस में थी और यहाँ पे लगभग 4 करोड़ के लगभग कंपनी ने रेवेन्यू किया था। लेकिन अगर हम पिछले साल की अगर हम कंपनी के रेवेन्यू की अगर हम बात करेंगे यहाँ पे लगभग 35 करोड़ का रेवेन्यू का नंबर हमें कंपनी का नजर आता है और यहाँ पे लगभग 8 करोड़ का प्रॉफिट कंपनी ने कमाया था। तो देखिए यहाँ पर अगर आप देखोगे तो ये इतनी ही ग्रोथ हमें यहाँ पे नजर आ रही थी। लेकिन यहाँ पर अगर आप देखोगे अगर हम कंपनी के छह महीने के नंबर की अगर हम बात करेंगे यानी कि अप्रैल से लेकर सितंबर तक के अगर हम कंपनी के सेल्स के नंबर की अगर हम बात करेंगे तो 123 करोड़ का रेवेन्यू का नंबर हमें यहाँ पे नजर आता है। और यहाँ पर अगर आप देखोगे तो पूरे साल में ये नंबर 35 करोड़ पे था, यानी कि अगर हम इसको अगर हम एनुअलाइज बेसिस पे अगर हम करते हैं तो लगभग 250 करोड़ के लगभग का रेवेन्यू का नंबर ये कंपनी का यहाँ पे पूरे फाइनेंशियल ईयर में हो सकता है। और यहाँ पर अगर आप देखोगे तो ये नंबर 35 करोड़ पे ही था।
यानी कि ऑलमोस्ट अगर आप देखोगे सिक्स टू सेवन टाइम से भी ज्यादा यहाँ पे जो कंपनी के रेवेन्यू के नंबर्स है वो हमें यहाँ पे ईयर ऑन ईयर बेसिस पे बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। और अगर हम यहाँ पे छह महीने के कंपनी के टोटल प्रॉफिटेबिलिटी की अगर हम बात करेंगे तो ये नंबर 26 करोड़ पे हमें नजर आता है, यानी कि एनुअलाइज बेसिस पे 50 करोड़ से भी ज्यादा के नेट प्रॉफिट के नंबर्स यहाँ पे कंपनी के हो सकते हैं, क्योंकि पिछले साल के मुकाबले अगर आप देखोगे तो छह गुना से भी ज्यादा हमें यहाँ पे नजर आता है। तो ऑल ओवर देखा जाए तो ये नंबर्स को देख के थोड़ा सा ऐसा लगता है कि यहाँ पे थोड़ा रेड फ्लैग हमें यहाँ पे नंबर में नजर आता है, तो इसको हमने बिल्कुल एक तरीके से सच नहीं मानना चाहिए, यहाँ पे थोड़ा कॉशियस व्यू लेके अपने यहाँ पे लेना चाहिए। लेकिन अगर हम ये नंबर को अगर हम मान के चलते हैं, यानी कि अगर ये 26 करोड़ का प्रॉफिट अगर हमें कंपनी का मान के चलते हैं और लगभग 50 करोड़ के लगभग के नेट प्रॉफिट के नंबर को अगर हम मान के चलते हैं यहाँ पे पूरे ईयरली बेसिस पे, वहाँ पे 1500 करोड़ के मार्केट कैप को अगर आप 50 करोड़ से डिवाइड करोगे तो वहाँ पे लगभग 30 का पी रेशियो में यहाँ पे कंपनी का नजर आता है और इसीलिए कंपनी का जो स्टॉक है वो हमें लगातार इतना रैली होता हुआ नजर आ रहा है। तो यहाँ पे जो मार्केट के जो एक्सपेक्टेशन है वो यहाँ पे काफी ज्यादा बड़े हैं और इसीलिए यहाँ पे ये लगातार हमें ये स्टॉक रैली होता हुआ नजर आ रहा है। अब अगर हम यहाँ पे शेयर होल्डिंग पैटर्न की अगर हम बात करेंगे तो देखिए प्रमोटर्स की होल्डिंग 63% की हमें यहाँ पे नजर आती है। आ, तो यहाँ पे एफ I I की जनरली अगर आप देखोगे तो होल्डिंग जो छोटी कंपनीज होती है वहाँ पे इतनी ज़्यादा होल्डिंग हमें नजर नहीं आती, लेकिन यहाँ पे फिर भी एफ I I की होल्डिंग है, लेकिन ये नीचे बराबर है। लेकिन अगर हम रिटेल इन्वेस्टर्स की होल्डिंग की अगर हम बात करेंगे तो ये नंबर लगभग हमें थर्टी सिक्स परसेंटेज का नजर आता है। तो देखिए ये आईपीओ के अंदर मुझे लगता है कि जो रिटेल की जो होल्डिंग हमें यहाँ पे नजर आ रही है, यहाँ पे जो मेन जो बिग एचएनआईज होते हैं उनकी होल्डिंग हमें यहाँ पे नजर आती है। मुझे नहीं लगता कि एक normal retail kind of investor जिसने इस कंपनी का आईपीओ में अप्लाई किया होगा वो अभी तक यहाँ पे ये स्टॉक को होल्ड कर रहा होगा। मुझे नहीं लगता अगर किसी ने होल्ड किया होगा तो आ, कोई डबल पे निकल गया होगा, कोई तीन गुने पे निकल गया होगा। मुझे नहीं लगता कि कोई दस गुने तक यहाँ पे आ, किसी ने यहाँ पे वेट किया होगा। और कुछ बड़े एचएनआई जिनको अंदर की न्यूज होगी तो वो यहाँ पे मुझे लगता है कि यहाँ पे अभी तक उन्होंने होल्ड करके रखा हुआ होगा। तो देखिए अगर हम यहाँ पे कैश फ्लोज की अगर हम बात करेंगे तो देखिए यहाँ पे दो साल तक कंपनी के ऑपरेटिंग कैश फ्लो नेगेटिव थे, लेकिन यहाँ पर अगर आप देखोगे 31 करोड़ का पॉजिटिव कैश फ्लो हमें यहाँ पे कंपनी का नजर आता है और उसे कंपनी ने पूरा री इन्वेस्ट यहाँ पे किया है। और फाइनेंसिंग एक्टिविटी पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे जो इनफ्लो हमें देखने को मिल रहा है तो नॉर्मली कंपनी ने यहाँ पे डेट रेज किया है। तो देखिए वन करोड़ एक नॉर्मल काइंड ऑफ डेट हमें यहाँ पे नजर आता है, तो उसमें कोई इश्यू नहीं है। और यहाँ पर अगर आप देखोगे थर्टी करोड़ का इक्विटी कंपनी ने रेज किया तो debt to equity ratio company का काफी नॉर्मलाइज वे में हमें यहाँ पे नजर आता है। तो देखिए 1449 पे ये स्टॉक हमें ट्रेड होता हुआ नजर आ रहा है। और देखिए ये जब कंपनी ने लगभग 35 करोड़ का जो फंड रेज किया था तो वहां पे उन्होंने ऐसा बोला था कि तीन डेटा सेंटर्स वगैरह वो यहाँ पे एम्प्लॉय करने वाले हैं, यानी कि तीन डेटा डेटा सेंटर्स जो है वो वो बनाने वाले हैं। तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आप देखोगे यहाँ पे आ, ये इन्होंने अगर पूरा ग्रोथ के लिए इन्होंने फंड को यूज किया था, यानी कि ऐसा नहीं है कि अपने आ, किसी वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट का नाम देके उन्होंने फंड को रेज किया है। एक तरीके से अगर आप देखोगे पूरा ग्रोथ फोकस हमें यहाँ पे ये आईपीओ कंपनी का नजर आ रहा था। तो देखिए अगर वो पैंतीस करोड़ को अगर कंपनी अच्छे से यूज करती है और अगर आने वाले टाइम पे अगर जो रेवेन्यू का नंबर पिछले छह महीने में 123 करोड़ के लगभग हमें नजर आ रहा था, वो अगर यहाँ पे 130 140 करोड़ का अगर कंपनी अगले छह महीने में अगर रिपोर्ट करती है तो कहीं ना कहीं वहां पे मार्केट इसे काफी ज्यादा पॉजिटिव वे में ले सकता है और स्टॉक हमें यहाँ पे और ज्यादा रैली होता हुआ नजर आ सकता है।
लेकिन देखिए यहाँ पे मेरे ख्याल से थोड़ा कॉशियस व्यू लेना ही सही रहेगा। अगर आपका रिस्क एपेटाइट काफ़ी ज़्यादा लो है, यानी कि आप रोज के अपर सर्किट लोअर सर्किट आप नहीं देख सकते हो, तो प्लीज़ आप ये स्टॉक को अवॉइड कीजिए। क्योंकि देखिए यहाँ पे नंबर्स वगैरह अगर आप देखोगे एकदम से यहाँ पे कंपनी में क्या चेंज हो गया है, ये चीज़ को एनालाइज कर पाना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल है। और अभी ऐसा भी कहा जा रहा है कि यहाँ पे कंपनी और शेयर्स इशू करने वाली है और लगभग यहाँ पे ऐसा कहा जा रहा है कि लगभग हज़ार बारह सौ करोड़ के शेयर्स यहाँ पे ये कंपनी इशू करने वाली है। लेकिन देखिए ट्विटर पे ऐसी कुछ अपडेट्स आई है, लेकिन ये कोई करेक्ट न्यूज़ है या नहीं है ये मुझे मालूम नहीं है। लेकिन देखिए अगर यहाँ पे कंपनी अगर और आने वाले टाइम पे अगर शेयर्स इशू करती है तो ये जो डिमांड हमें यहाँ पे जो हाई डिमांड स्टॉक के नाम में देखने को मिल रही है वो डिमांड पूरी किल हो जाएगी, क्योंकि जितनी डिमांड है उतना अगर सप्लाई आ जाएगा तो वहाँ पे ऑटोमेटिकली अगर कोई बायर ही नहीं बचेगा तो वहाँ पे at the end stock price हमें सेल होती हुई नजर आएगी। तो मेरे के लिए मेरे लिए यहाँ पे ये मेरा पॉइंट ऑफ व्यू ये रहेगा कि अभी के लिए यहाँ पे टोटली अवॉइड करना चाहिए। और अगर आप ये कंपनी में इन्वेस्टेड हैं तो मेरे ख्याल से यहाँ पे थोड़ा आपका जो पार्टली जो प्रॉफिट है वो आप यहाँ पर आपने बुक करना चाहिए, क्योंकि मेरा पॉइंट ऑफ व्यू ये रहेगा कि यहाँ पे थोड़े से रेड फ्लैग मुझे यहाँ पे नजर आ रहे हैं और जब तक मुझे थोड़ा नंबर्स के पॉइंट ऑफ व्यू से एक अच्छा खासा सेटिस्फेक्शन नहीं मिल जाता है तो मैं वहाँ पे नॉर्मली इन्वेस्ट करने का सजेशन नहीं देता हूँ। लेकिन अगर आपको लगता है कि कंपनी के नंबर्स यहाँ पे काफ़ी अच्छे हैं और ये कंपनी के ओरिजिनल नंबर्स अगर आपको नजर आते हैं तो डेफिनेटली आपने यहाँ पे इन्वेस्ट करना चाहिए, क्योंकि अगर ओरिजिनली कंपनी का ये नंबर है तो यहाँ पे डेफिनेटली आने वाले एक से दो सालों में लगभग सौ करोड़ के लगभग का नेट प्रॉफिट का नंबर ये कंपनी का हो सकता है। और वहां पर अगर सौ करोड़ के लगभग के नंबर्स अगर कंपनी के होते हैं और लगभग पच्चीस से तीस का पी रेशियो अगर मार्केट वहां पे देता है तो फिर भी ढाई से तीन हजार करोड़ का मार्केट कैप हो सकता है। और यहाँ के कंपेरिजन में अगर हम देखेंगे तो लगभग फिर भी एटी नाइन्टी परसेंटेज की रैली हमें वहां पे देखने को मिल सकती है। तो अगर आपको नंबर सही लगते हैं तो आपने ये पॉइंट ऑफ व्यू लेना चाहिए। तो दोस्तों मैं कहता हूं कि वरेनियम क्लाउड के डिटेल्ड एनालिसिस के बारे में आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। अगर आपकी कोई भी क्वेरीज है आप कमेंट कीजिए, मैं जरूर आपके कमेंट पर रिप्लाई करूंगा। ओके दोस्तों, thank you, have nice day.